PM साहब ने जब Make in India launch किया, वो एक बहुत बड़ा bold step था, एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था, एक थिंकिंग में चेंज लाने का था कि हम उस परिस्थितियों में अब पहुंच गए हैं जब हम बहुत जल्दी $1 trillion exports के लिए तैयार हुए। अगर हम डेटा देखें तो आज exports हमारे $762 बिलियन पहुंचे हैं। एक लंबे टाइम तक देश में मैन्युफैक्चरिंग को एक इम्पोर्टेंस देनी है, देनी है, देनी है, देनी है करके बोलते थे, लेकिन वो इम्पोर्टेंस कभी तक मिली नहीं। देश की मैन्युफैक्चरिंग में करीब करीब आज़ादी के 40-50 वर्षों तक, आज़ादी के बाद में 40-50 वर्षों तक मैन्युफैक्चरिंग कंसिस्टेंटली या तो डाउन हुई या तकलीफ़ों में आई। एक तरीके से बहुत ही जो हमारा एस्पिरेशन था, हमारा जो पोटेंशियल था, उस पोटेंशियल को हम कभी पूरा नहीं कर पाए। आप देखेंगे जब Make in India PM साहब ने लॉन्च किया, जब Modi जी ने, पीएम साहब ने जब Make in India launch किया, वो एक बहुत बड़ा bold step था, एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था, एक थिंकिंग में चेंज लाने का था। तब भी हमारे विपक्ष के लोग इसको बहुत ही बार बार क्रिटिसाइज़ करते थे। अगर आप Congress का उस समय का manifesto उठाएं, उसमें भी लिखा होता था कि Make in India करना चाहिए, लेकिन जब Make in India PM साहब ने लॉन्च किया तब उन्होंने इसका क्रिटिसिज्म चालू किया। यानी जो 50-60 वर्षों तक Congress की पॉलिसी होती थी वो उसी में परिलक्षित होती रही, वो उसी में रिफ्लेक्ट होती रही कि Make in India का भी विरोध करो। मैं आपके साथ आज बैठा हूँ ये क्लियरली आपके साथ डेटा और फैक्ट के साथ बताने के लिए कि हम उस परिस्थितियों में अब पहुंच गए हैं जब हम बहुत जल्दी $1 trillion exports के लिए तैयार हुए और उसके पीछे फाउंडेशन है मैन्युफैक्चरिंग की। मैन्युफैक्चरिंग, Make in India की सक्सेस, डिज़ाइन इन इंडिया की सक्सेस, इनोवेट इन इंडिया की सक्सेस और सीरीज़ ऑफ प्रोग्राम्स जो उसके बाद में लाए गए, सीरीज़ ऑफ सिंप्लीफिकेशंस जो किए गए, एक तरीके से ये उसका पूरा रिफ्लेक्शन है। अगर हम डेटा देखें तो आज exports हमारे $762 बिलियन पहुंचे हैं। $760 बिलियन पे हम लोग exports में हैं। इस exports की अब हमें डाइवर्सिटी समझने की ज़रूरत है। सबसे पहला पॉइंट, आज गुड्स का एक्सपोर्ट, मर्चेंडाइज, प्रोडक्ट्स जो हम बनाते हैं, उन चीज़ों का एक्सपोर्ट सबसे पहले हमें देखना चाहिए। लंबे टाइम तक exports में सर्विसेज की हमेशा ज़्यादा संख्या रहती है लंबे टाइम तक। अब आप देखो गुड्स का एक्सपोर्ट ज़्यादा होने लगा है, 453 बिलियन डॉलर है गुड्स का एक्सपोर्ट, सर्विसेज का एक्सपोर्ट है 309 बिलियन डॉलर। आप देख रहे हो मैं किस इन्फ्लेक्शन पॉइंट की बात कर रहा हूँ। ये एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है, बहुत बड़ा एक चेंज आया है, बहुत बड़ा एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट है जिसमें देश की इकोनॉमी एक तरीके से चेंज हो रही है, उसका एक रिफ्लेक्शन है।